हेलो एवरीवन, फिर से एक नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को आपका cibil score आप कैसे चेक कर सकते हो, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। आपका cibil score अच्छा क्यों होना ज़रूरी है? अगर आपको किसी बैंक से लोन लेना है तो पहले बैंक वाले आपका cibil score check करते हैं और उसके बाद ही आपको लोन देते हैं। अगर आपका cibil score अच्छा रहेगा तो आपका जल्दी लोन अप्रूव हो जाएगा और अगर कम रहेगा तो आपको लोन मिलने में प्रॉब्लम हो सकता है। तो अब ये cibil score kaise check करना है मैं आप लोगों को बताता हूँ। तो cibil score check करने के लिए आप लोगों को उमंग की वेबसाइट पे आना है। आप मोबाइल का एप्लीकेशन है उसको डाउनलोड करके भी आपका cibil score check कर सकते हैं। तो मैं उमंग की जो वेबसाइट है उसके ऊपर आ चुका है। वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसके बाद लॉगिन रजिस्टर का ऑप्शन है, उसके ऊपर आपको आप लोगों को क्लिक करना है। लॉगिन रजिस्टर पे क्लिक करने के बाद अगर आपने अकाउंट बनाया नहीं तो आपको पहले अकाउंट बनाना पड़ेगा, उसके बाद लॉगिन करना है। तो इधर देख सकते हैं नीचे रजिस्टर हियर का ऑप्शन है आपको। मैंने ऑलरेडी इसके ऊपर अकाउंट बनाया है, तो आपको नीचे देख सकते हो रजिस्टर हियर पे क्लिक करके आपको अकाउंट बनाना है। तो मैंने ऑलरेडी अकाउंट बनाया है, मैं लॉगिन कर देता हूँ। लॉगिन करने के बाद आप लोगों को देख सकते हो इधर बहुत सारे सर्विसेज आपको इधर देखने को मिल जाएंगे। आप इधर सर्च भी कर सकते हो, जो भी आपको सर्विस चाहिए हो उसको सर्च कर सकते हो। नीचे आपको आ जाना है, देख सकते हो पॉपुलर सर्विस में इधर देख सकते हो now your CIBIL score, तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो फिर से देख सकते हो इधर cibil score में now your CIBIL score पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इधर आपको कुछ डिटेल्स, आपका पर्सनल डिटेल्स फिल करना है। तो इधर देख सकते हो first name, last name, date of birth, ये सब डिटेल्स आपको फिल करना है। तो इधर मैं first name, last name, date of birth, mobile number, PAN card number और ईमेल आईडी डाल देता हूँ। उसके बाद आपको बॉक्स पे टिक लगाना है। बॉक्स पे टिक लगाने के बाद नीचे देख सकते हो नोट में आपको एक इधर लिखा हुआ है कि mobile number must be link with PAN card, मतलब आपका जो मोबाइल नंबर है वो पैन कार्ड के साथ लिंक होना जरूरी है। उसके बाद सबमिट पे क्लिक करना है। तो इधर देख सकते हो your CIBIL report is already generated as you are a second time user, please select appropriate action. ये मैंने सेकेंड टाइम ओपन किया मेरा रिपोर्ट, इसके लिए ये बता रहा है। अगर आपने पहली बार इसके ऊपर ओपन किया रहेगा तो आपको डायरेक्टली जो भी आपका cibil score रहेगा वो आपको देखने को मिल जाएगा। तो इधर मैं ओल्ड रिपोर्ट पे क्लिक करवा देता हूँ। जैसे आप ओल्ड रिपोर्ट पे क्लिक करेंगे जो भी आपका cibil score है वो आपको देखने को मिल जाएगा। तो देख सकते हो your CIBIL score 778, 300 से 900 के बीच में आपका cibil score होता है। जितना आपका cibil score ज़्यादा उतना आपके लिए अच्छा। अगर आपका cibil score कम रहेगा तो आपको लोन लेने में भी प्रॉब्लम हो सकता है। तो पहले अगर आपको लोन लेना है तो पहले बैंक आपका cibil score check करती है। अगर cibil score अच्छा रहेगा तो आपका तुरंत लोन अप्रूव हो जाता है और अगर आपका cibil score ख़राब रहेगा तो आपको लोन लेने में मुश्किल हो जाता है। तो इधर देख सकते हो जो भी आपका cibil score है वो आपको देखने को मिल जाएगा, उसको आप प्रिंट भी करवा सकते हो। तो मेरा जो ये cibil score है ये हाईएस्ट है सबसे, देख सकते हो आप।
तो इसके नीचे अगर आप चेक करेंगे तो आपका क्रेडिट रिपोर्ट आपको देखने को मिल जाएगा। Personal information, contact information, employment information, account information, inquiry information, ऐसी बहुत सारी डिटेल्स आपको इसमें देखने को मिल जाएगा। तो देख सकते हो इधर जैसे आप एक एक क्लिक करेंगे तो आपको चेक करने के लिए मिल जाएगा। जो भी आपका बैंक बैंक का डिटेल्स है वो भी इधर देखने को मिल जाएगा। इधर देख सकते हो क्रेडिट एजुकेशन में भी कुछ इंफॉर्मेशन आपको दी है, वो भी आप पढ़ पढ़ सकते हो। और अगर आपको इसका रिपोर्ट प्रिंट करवाना है, डाउनलोड करना है तो ऊपर देख सकते हो ऑप्शन भी दिया है आपको प्रिंट रिपोर्ट। तो इस तरह से आप कर सकते हैं आसानी से। तो ऊपर देख सकते हो प्रिंट रिपोर्ट पे आपको क्लिक करना है। जैसे प्रिंट रिपोर्ट पे क्लिक करेंगे इसमें भी ये पीडीएफ आप सेव करके आपके पास रख सकते हो। इसमें ऑल डिटेल्स आपको देखने को मिल जाएगा, आपका पर्सनल डिटेल्स, पेमेंट हिस्ट्री, जो भी आपका क्रेडिट कार्ड का ईएमआई रहेगा उसका क्रेडिट लिमिट कितना है, कैश लिमिट कितना है, सब डिटेल्स आपको इसमें देखने को मिल जाएगा। आसानी से आप मोबाइल का जो उमंग का ऐप है उसके ऊपर भी लॉगिन करके देख सकते हो या पीसी लैपटॉप पे भी आप लॉगिन करके देख सकते हो। तो इसी तरह से आप आसानी से जो भी आपका cibil score है वो चेक कर सकते हैं। और अगर आपको cibil score आपका बढ़ाना है तो आपको time to time credit card का ईएमआई का पेमेंट करना है, आपका cibil score हाई हो जाएगा। अगर बहुत ख़राब रहेगा तो आपको टाइम टू टाइम आपका पेमेंट होना बहुत ज़रूरी है। फ्रेंड्स, अगर ये मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को Subscribe करना। ऐसे वीडियो मैं आपके लिए लेके आता हूँ। जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।